हेलो फैंट्स विलकम टू माई टूप चैनल जीनियस इस्टडी 2.0 पर दोस्तो आज की इस वीडियो में देखेंगी जीके के टॉप 50 कोशन जो आप सभी के एकजाम के लिए काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट और सेलेक्टेड होंगे तो दोस्तो आप लिए इस वीडियो को सु इसने 50 में से राइट आंसर होते हैं फैंट्स फैस्ट कोशन पूचाएंगा कि प्रतिवी राज चोहान की राजधानी कहां थी तो फैंट्स इस प्रस्टिन का राइट आंसर हो जागा आपसे नमर्ड यानिके अजमेर में दोस्तो इस क्लास में हम सुपर फास्ट क्लास करे समुद्र का पानी किसी विद्ध द्वारा गर्म होता है अगर आपको आंसर पता है तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हैं तो राइट आंसर हो जागा हिमाचल प्रदेश राज में अगला इस्ट कोशन बताएंगे सबसे पहले जनगरना किस वर्स हुई थी चले इस प्रसंद का राइट आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में अभी के अभी बताएंगे ठीक है यह कोशन को मानिये कि मैंने आपके लिए होम वर्क दिया है फ्रेंट कोशन नमर आठ है कि खुदा बक्स ओरेंटल पब्लिक लाइबेरी की इस्थापना किस वर्स हुई थी तो फ्रेंट राइट आंसर हो जागा आप्स नमर भी यानि कि 1891 में अगला फ्रेंट नेस्ट कोशन नमर 10 की महादेव पहाड़ी कि स्राज में इस्थित है आपसने मध्ध प्रदेश जहार खंड उत्त्रा खंड फिट जम्मू कास्मीर तो फेंट राइट आंसर हो जागा मध्ध प्रदेश में अगला नेस्ट कोशन बताएंगे कि सूरी के प्रकास में कौन सी बिटाम बिटामिन डी होती है आप लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे कि बिटामिन डी का रासा इनकी नाम क्या होता है अगला नेस्ट कोशन बताएंगे कि भारती पुरात्त सरवेच्छण का मुख्याले कहां पर इस्थित है आपसने नई दिली कोलकाता तंजावर या फिर पौधों में प्रकास संसलेशन के दोरान ऑक्सीजन गैस निकलती है नेस्ट कोशन बताएंगे कि दक्कन पर बिजय प्राप्त करने वाला पर्थम सुल्तान कौन था तो फेंट्स राइट आंसर हो जागा अलाउद दिन खिल जी दक्कन पर बिजय प्राप्त करने वाला प् कटक नेस्ट कोशन बताएंगे फ्रेंट कोशन नमर 16 कि सरीर में पित का निर्माड कहां पर होता है तो फेंट से राइट आंसर हो जागा यक्रत में सरीर में पित का निर्माड जो फेंट से यक्रत में होता है नेस्ट कोशन बताएंगे फ्रेंट कोशन 17 कि सूरिया कि सूरि आपात काल की घुफडा कितने माह की होती है तो फेस्ट राइट आंसर हो जगा ऑप्स नमर एक माह की नेश्ट कॉशन बताएंगे फेस्ट कोश्चन 20 कि आरे भट किस आसक के दरबार में रहते थे तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर हो जागा चंद्रगुप्त दुतिये के सासनकाल में नेश्ट कोशन बताएंगे फैंस कोश्चन 21 की कन फ्यूशिस का असली चीनी नाम क्या था तो फैंस राइट आंसर हो जागा कुझ जू यानि की ऑप्स नमर बी राइट आंसर हो जागा नेश्ट कोशन बताएंगे फैंस कोश्चन 22 की गुबारा किस गैस से फुलाया जाता है यहां पर टाइपिंग मुश्टेक हुआ है लेकिन आप लोग बताएंगे गुबारा किस गैस से फुलाया जाता है तो राइट आंसर हो जागा फैंस हीलियम आप्स नमर सी नेश्ट कोशन बताएंगे फैंस कोश्चन 23 की किसन पूर किस नगर का प्राचीन नाम था तो फैंस राइट आंसर हो जागा आप्स नमर सी यानि की राची का नेश्ट कोशन बताएंगे फैंस कोश्चन 24 की नो सेना का पूर्वी कमान कहां पर इस्थित है तो मेरे पहरे दोस्तों नो सेना का पूर्वी कमान जो फैंस है विसाखा पटनम में इस्थित है नेश्ट कोशन बताएंगे फ्रेंट्स कोशन 25 की बिस्व की पहली महिला आंत्रेश यात्री कौन थी तो फ्रेंट्स राइट आंसर हो जागा वेला तीना तेरा स्कुआ यानि कि आप्स नमर सी राइट आंसर हो जागा अगला next question बताएंगे friends की इलाहाबाद का प्राचीन नाम क्या था चले सबी friends right answer बताएंगे तो friends right answer हो जाएगा option number D यानि की प्रयाग इलाहाबाद का प्राचीन नाम था friends प्रयाग अगला next question बताएंगे friends की सूरी के सता का तापमान कितना होता है इस प्रसंट का राइट आंसर हो जागा 6000 degree centigrade नेस्ट क्वेशन बताएंगे फेशन कोश्चन नमर 28 है कि तीन का व्रहत्तम उत्पादक देश कौन सा है तो फेशन राइट आंसर हो जागा मलेशिया तीन का व्रहत्तम सरवाधिक उत्पादक देश है मलेशिया नेस्ट क्वेशन बताएंगे फेशन कोश्चन नमर 29 है कि दादा साहः फाल के पुरुषकार कि शेत्र में दिया जाता है तो फेशन राइट आंसर हो जागा दादा साहः फाल के पुरुषकार जो फेशन से सीनेमा के शेत्र में दिया जाता है नेश्ट को सब्सक्राइब कि रेश्वाधिक उत्पादन किस राज में होता है तो फेंट्स 30 का राइट आंशर होजागा यानि कि ओप्स नुमर सी करनाटक राज में अगला नेश्ट कोशन मताइब कि फेंच कोशन में 31 कि All India Muslim League की स्थापना किस वर्ष हुई थी तो फेंस राइट आंसर हो जागा इस परसंगे इस प्रसंद का मध्य प्रदीश पूरब से पश्यम की और बहती है तो फिंट्स राइट आंसर होज़ेगा option number A नर्मदा न दी next question बताएंगे फिंट्स question number 35 है कि भारी जल भारी जल परियुजना कहां पर इस्थित है तो फिंट्स राइट आंसर होज़ेगा तल्चर यानि कि option number B फिंट्स question 35 की पतना का प्राचीन नाम क्या था चले इस्था भी फिंट्स राइट आंसर बताएंगे 35 का तो फिंट्स राइट आंसर होज़ेगा option number D यानि कि पाट्टिल पूत्र तो दोस्तों ये थे आज की हमारी इस class में question आप लोग बताएंगे आपको class कैसी लेगी पसंद आई तो लाइक करना और कल आपको नेश्ट वीडियो में आपको 50 question मिलेंगे धुआधार तरीके से तब तक के लिए जैन जैभार्त वंदे मात्रम झाल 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 झाल झाल